चुनाव आयोग के ऐलान से Congress में मची भगदड़, सैकड़ों नेताओं ने दिया पार्टी से इस्तीफा। राजस्थान में Congress के 18 बड़े नेता BJP में शामिल, बासठ और Congress के दिग्गज नेता छोड़ने वाले हैं पार्टी। नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख, आप देख रहे हैं capital TV की स्पेशल स्टोरी। राहुल गांधी और Congress का दुख खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। ये दुख दिन पर दिन बढ़ता ही जा रहा है। जैसे ही 16 मार्च को चुनाव आयोग ने 2024 लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान किया, वैसे ही Congress के 18 नेताओं ने एक साथ Congress छोड़ BJP के कमल को थाम लिया। Congress के पंजे को कमजोर करके ये नेता अब कमल को मजबूत करने का दावा कर रहे हैं। Rajasthan Congress में हुई इस टूट से पार्टी बैकफुट पर है। आपको बता दें कि देश में सात चरणों में लोकसभा के चुनाव होने जा रहे हैं। 19 मई को पहले चरण में और आखिरी चरण यानी सातवें चरण में 1 जून को मतदान होगा, जबकि वोटों की गिनती 4 जून को होगी और 4 जून को ही नतीजे घोषित हो जाएंगे। 4 जून को साफ हो जाएगा कि जनता ने किसे दिल्ली की सत्ता सौंपी है। लेकिन जैसे ही चुनाव की तारीख सामने आई, वैसे ही Rajasthan Congress में नेताओं ने बगावत कर दी, जिससे राहुल गांधी की चुनौती और बढ़ गई है। BJP ने Congress को दिया तगड़ा झटका, एक साथ बत्तीस नेता BJP में शामिल। राजस्थान में 18 कांग्रेसी नेताओं ने ज्वाइन की BJP. लोकसभा चुनाव से पहले Congress को बड़ा झटका। राजस्थान में Alwar से Congress के पूर्व सांसद डॉक्टर Karan Singh Yadav शनिवार को भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए। जयपुर के BJP कार्यालय में उन्होंने प्रदेश अध्यक्ष CP Joshi की मौजूदगी में पार्टी की सदस्यता ग्रहण की। लोकसभा चुनाव के ऐलान से ठीक पहले पूर्व सांसद का ये कदम Congress के लिए बड़ा झटका माना जा रहा है, क्योंकि यादव के साथ 18 कांग्रेसी नेताओं समेत कुल 35 लोगों ने BJP ज्वाइन की। Karan Singh Yadav ने शुक्रवार शाम Alwar में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए Congress से इस्तीफा दे दिया था। इस दौरान उन्होंने पूर्व केंद्रीय मंत्री भंवर जितेंद्र सिंह को भी निशाने पर लिया था। उन्होंने कहा था कि जिस परिवार की रिवॉल्वर से गोडसे ने गांधी की हत्या की, आज वही Congress में टिकट डिसाइड कर रहा है। Alwar से Congress ने एक छोटे बच्चे को टिकट देकर मेरा अपमान किया है। मैं Alwar से दो बार सांसद और दो बार विधायक रहा हूं। ललित यादव को अभी राजनीति का अनुभव भी नहीं है और वो राजनीति के बारे में अभी क्या जानता है। विधायक बने भी अभी सिर्फ दो महीने हुए हैं, उसको राजनीति के बारे में कुछ नहीं पता। इस दौरान यादव से जब पूछा गया क्या वो BJP में जाएंगे, तो उन्होंने कहा था कि 24 घंटे में आपको बता दूंगा और शनिवार को उन्होंने BJP ज्वाइन कर ली। कहा जा रहा है कि BJP ज्वाइन करने वाले सभी नेता Alwar से पार्टी के लोकसभा उम्मीदवार भूपेंद्र यादव के साथ काम करेंगे और वहां पर BJP की जीत को तय करेंगे।
Congress छोड़कर BJP ज्वाइन करने वालों में पूर्व सांसद Karan Singh Yadav, हनुमानगढ़ के सगरिया से पूर्व विधायक परम नवदीप सिंह, पूर्व निर्दलीय विधायक Suresh Tank, जिला प्रमुख सुशील कंवर पलाड़ा और चूरू से विधानसभा के पूर्व प्रत्याशी प्रताप पूनिया, Alwar जिला प्रमुख बलबीर छिल्लर और पूर्व विधायक पुखराज गर्ग, जालोर से पूर्व विधायक Ramlal Meghwal और नसीराबाद से पूर्व विधायक महेंद्र सिंह गुज्जर, Alwar Congress कमेटी के जिला उपाध्यक्ष Karan Singh Choudhary, महिला Congress की प्रदेश महासचिव रीमा अग्रवाल और जोधपुर से विश्वजीत सिंह चंपावत, भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय सचिव और राजस्थान प्रदेश अध्यक्ष राजपाल पूनिया का नाम शामिल है। इसके साथ ही 35 और नेताओं ने भी BJP ज्वाइन कर ली है। जिस तरह से Rajasthan Congress में बड़ी बगावत हुई है, इससे आने वाले चुनावों में पार्टी को बड़ा नुकसान होने वाला है। Congress के ये बागी नेता अब BJP के लिए वोट मांगते नजर आएंगे। इस बीच राजस्थान के सीएम भजनलाल शर्मा का एक वीडियो भी तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें वो पूर्व सीएम अशोक गहलोत को चुनौती देते हुए जनता से किए वादों को पूरा करने का दम भर रहे हैं।
हम भी आपके बीच में कहना चाहते हैं, Congress के पिछले घोषणा पत्रों को देख लीजिए। मैं चुनौती देना चाहता हूं अशोक गहलोत जी को कि पुराने संकल्प पत्र देख लीजिए, विधानसभा के अंदर किए गए वायदे भी देख लीजिए, उनको भी मैं निकलवा रहा हूं कि विधानसभा ने आपने क्या बोला है, क्या जनता के बीच में वायदा किया है। और मैं आपको भी कहना चाहता हूं, चुनौती भी देना चाहता हूं, या मैंने घोषणा पत्र में भारतीय जनता पार्टी ने बात रखी है, या मैंने या मेरे किसी मंत्री ने विधानसभा में बात रखी है। मैं आपको भी कहना चाहता हूं, आप लिख लीजिए, एक एक बात को पूरी करेंगे, एक एक बात को पूरी करेंगे।
तो 10 मार्च को भी राजस्थान में 32 नेताओं ने BJP का दामन थामा था। लोकसभा चुनाव से पहले Congress को राजस्थान में लगातार झटके लग रहे हैं, जिससे Rajasthan Congress का नेतृत्व से लेकर राहुल गांधी भी सवालों में आ गए हैं। Congress के कुल 32 नेताओं ने 10 मार्च को एक साथ BJP की सदस्यता ली थी और इन नेताओं में पूर्व मंत्री राजेंद्र यादव और लालचंद कटारिया सहित राजस्थान के कई Congress नेता लोकसभा चुनाव से पहले 10 मार्च को जयपुर में BJP में शामिल हो गए। साथ ही पूर्व Congress विधायक रिचपाल मिर्धा, विजयपाल मिर्धा, खिलाड़ी बेरवा और पूर्व निर्दलीय विधायक आलोक बेनीवाल, पूर्व राज्य पार्टी प्रमुख सेवादल सुरेश चौधरी, रामपाल शर्मा और रिजू झुंझुनवाला सहित कई नेता राजस्थान की सत्ता पर काबिज BJP में शामिल हो गए। राजस्थान में बिगड़ा Congress का गणित, पार्टी के मजबूत सिपाही ने चुनाव लड़ने से किया इनकार, गहलोत पायलट की बढ़ गई हैं चुनौतियां। तो इधर चुनाव आयोग ने तारीखों का ऐलान किया, उधर Congress में भगदड़ मच चुकी है। लोकसभा चुनाव को लेकर बाड़मेर जैसलमेर लोकसभा सीट पर BJP ने केंद्रीय कृषि राज्य मंत्री कैलाश चौधरी को अपना उम्मीदवार बनाया है, जबकि इस सीट पर Congress ने अब तक अपना उम्मीदवार तय नहीं किया है। इस सीट पर Congress के सबसे मजबूत उम्मीदवार माने जा रहे पूर्व मंत्री हेमाराम चौधरी ने चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया है।
ऐसे में अब Congress को इस सीट पर अपनी रणनीति को और मजबूत बनाते हुए उम्मीदवार का चयन करना पड़ सकता है। दरअसल श्री किसान बोर्डिंग हाउस संस्थान बाड़मेर में शुक्रवार को स्वर्गीय रामदान चौधरी की 141वीं जयंती समारोह में पूर्व मंत्री हेमाराम चौधरी ने बतौर मुख्य अतिथि शिरकत की। इस समारोह को संबोधित करते हुए हेमाराम चौधरी ने कहा, विधानसभा चुनाव से लेकर अब तक सबसे ज्यादा अपने आप को सुखी मानता हूं। जिम्मेदारी लेने के लिए तो हर कोई तैयार है, लेकिन जिम्मेदारी को निभाना मुश्किल है। चौधरी ने कहा है कि मैंने जिम्मेदारी निभाने की कोशिश की, लेकिन नहीं निभा पाया। ऐसा मैं महसूस कर रहा हूं। लोग कहते हैं कि हमने ये कर दिया, वो कर दिया, आसमान से तारे तोड़ लाए, लेकिन मैंने कोई तारे तोड़े हों ऐसा कुछ नहीं किया। बहुत काम करने के प्रयास किए और थोड़े बहुत रह गए, जैसा भी रहा समय निकाल दिया। अब थक गया हूं, हेमाराम चौधरी ने आगे बोलते हुए कहा। उन्हें लोकसभा चुनाव लड़ने को कहा जा रहा है। मैंने विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए मना किया है और अब लोकसभा चुनाव लड़ लूं, ऐसा करके सारे किए कराए पर पानी फेर दूं। आज जो मान सम्मान है, अगर एमपी का चुनाव लड़ता हूं तो वो आधा भी नहीं रहेगा। हर इंसान की तरह मुझे भी मान सम्मान की भूख है। मान सम्मान ऐसे ही बहुत मिल रहा है, तो आखिर अब क्या लेना। ज्यादा लालच किया तो उल्टा मान सम्मान कम होगा। हेमाराम के इस बयान से साफ है कि उन्हें भी हार का डर सता रहा है, इसलिए उन्होंने चुनाव लड़ने से ही इनकार कर दिया है। यानी राजस्थान में Congress की हालत काफी चिंताजनक बनी हुई है। इधर गहलोत और पायलट भी चुनाव लड़ने से इनकार कर चुके हैं। राजस्थान में दो चरणों में चुनाव है, 19 और 26 अप्रैल को। इसके साथ ही राजस्थान में विधानसभा सीटों के लिए उपचुनाव भी होगा। पिछले लोकसभा चुनाव भी राजस्थान में दो चरणों में हुए थे। इनमें पहले चरण में 20 और दूसरे चरण में 5 लोकसभा सीटों के लिए मतदान हुआ था। इस बार लोकसभा चुनाव बड़ी संख्या में नेताओं की दल बदली के कारण ज्यादा दिलचस्प होगा। एक तरफ जहां चुनावों से पहले Congress के 32 नेता BJP में शामिल हो गए, वहीं BJP के चूरू से टिकट कटने के बाद पूर्व सांसद राहुल कस्वां पार्टी छोड़कर Congress में शामिल हो गए। इन्हें Congress ने चूरू से ही अपना लोकसभा प्रत्याशी घोषित किया है, जहां BJP के देवेंद्र झाझड़िया से इनका मुकाबला होगा। और राजस्थान की कुल 25 लोकसभा सीटों में से 18 सीटें सामान्य वर्ग के लिए हैं और इसके अतिरिक्त 4 सीटें एससी वर्ग और 3 सीटें एसटी वर्ग के लिए आरक्षित हैं। BJP राजस्थान की 15 सीटों पर अपने प्रत्याशियों के नामों का ऐलान कर चुकी है और ये उम्मीदवार हैं जोधपुर से गजेंद्र सिंह शेखावत, बीकानेर से अर्जुन राम मेघवाल, बाड़मेर जैसलमेर से कैलाश चौधरी, Alwar से भूपेंद्र यादव, चूरू से देवेंद्र झाझड़िया, भरतपुर से राम स्वरूप कोहली और सीकर से सुमेधानंद सरस्वती, नागौर से ज्योति मिर्धा, पाली से पीपी चौधरी और जालोर सिरोही से लुम्बा राम चौधरी, उदयपुर से मन्नालाल रावत और डूंगरपुर बांसवाड़ा से महेंद्र जीत सिंह मालवीय, चित्तौड़गढ़ से CP Joshi, कोटा से ओम बिरला और झालावाड़ से दुष्यंत सिंह मैदान में है। इधर Congress ने भी अब तक प्रदेश की 10 लोकसभा सीटों पर अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है, जो हैं जालोर सिरोही से वैभव गहलोत, बीकानेर से गोविंद राम मेघवाल, टोंक सवाई माधोपुर से हरीश मीणा, भरतपुर से संजना जाटव, झुंझुनू से ब्रजेंद्र ओला, जोधपुर से करण सिंह, Alwar से ललित यादव, उदयपुर से ताराचंद मीणा, चित्तौड़गढ़ से उदयलाल अंजाना और चूरू से राहुल कासवा को मैदान में उतारा गया है। राजस्थान में लोकसभा की 25 सीटें हैं जिन पर चुनाव कराया जाना है। 2019 के लोकसभा चुनावों में BJP ने यहां से 24 सीटों पर जीत हासिल की थी, जबकि एक सीट हनुमान बेनीवाल की राष्ट्रीय लोकदल पार्टी के खाते में गई थी। इन चुनावों में प्रदेश से Congress का सुपड़ा साफ हो गया था। इस बार के चुनावों में ऊंट किस करवट बैठेगा, देखना दिलचस्प होगा। स्पेशल स्टोरी में इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और capital TV को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।